Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन क्वेश्चनों की सीरीज में ये सीरीज नंबर सोलह है। दोस्तों, जितने भी क्वेश्चन प्रत्येक टॉपिक से पूछे गए हैं तो टॉपिक वाइज क्वेश्चंस की सीरीज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूं। दोस्तों, उत्सर्जन तंत्र एवं जनन तंत्र से जितने भी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं आज इस वीडियो में आपके सामने प्रस्तुत है। तो दोस्तों चलिए जानते हैं कौन कौन से क्वेश्चंस हैं वो। पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि हमारे शरीर में किडनी प्रत्येक घंटे में कितने बार रक्त साफ यानी फिल्टर करता है? तो दोस्तों इसका सही जवाब है दो बार। प्रत्येक घंटे में किडनी यानी वृक्क दो बार रक्त को फिल्टर करती है, साफ करती है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन तो बना ही, एक क्वेश्चन इसमें बन सकता है कि रक्त को फिल्टर करने का काम कौन करता है या रक्त को छानने का काम कौन करता है? तो वृक्क करता है यानी किडनी करता है। दो वृक्क होता है दोस्तों, दायां बायां। आइए मूत्र जनन तंत्र का प्रमुख अंग है। इसके द्वारा जो दूषित पदार्थ होते हैं रक्त छानने के बाद जो लाभदायक पदार्थ होते हैं वो रक्त धमनियों द्वारा ऑब्जर्व कर लिए जाते हैं और शोषित कर लिए जाते हैं, और जो खराब पदार्थ होते हैं वो हमारे किडनी में नेफ्रॉन होता है। जैसे कि हमारे शरीर की सबसे सूक्ष्मतम इकाई कोशिका होती है, मांसपेशियों की फाइबर्स होती है, उसी तरह नेफ्रॉन की सबसे संरचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई नेफ्रॉन होती है। प्रत्येक किडनी में दस लाख नेफ्रॉन पाया जाता है दोस्तों। तो उसी नेफ्रॉन से अवशोषित कर लिया जाता है दूषित पदार्थों को, जो बाहर निकाल दिया जाता है यूरिन के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि त्वचा से प्रतिदिन पानी खर्च होता है लगभग, त्वचा से प्रतिदिन कितना पानी खर्च होता है? तो इसका सही ऑप्शन है नौ सौ एम एल यानी नौ सौ मिली। दोस्तों हमारे शरीर से प्रतिदिन पच्चीस सौ से तीन हजार एम एल तक जल का निकास होता है, जिसमें से मूत्र से पंद्रह सौ एम एल, पसीना से नौ सौ एम एल, श्वसन से चार सौ एम एल यानी फेफड़े से, और मल से दो सौ एम एल प्रतिदिन पानी बाहर निकलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रक्त में यूरिया की वृद्धि किस अंग के विकार से हो जाती है दोस्तों? तो इसका सही जवाब होगा गुर्दे यानी किडनी में अगर विकार हो जाता है तो किडनी जो है रक्त को छान नहीं पाती है, जिससे रक्त में यूरिया की वृद्धि हो जाती है।
नेक्स्ट है कि पेशाब से प्रतिदिन पानी खर्च होता है, लगभग कितना खर्च होता है? तो दोस्तों डेढ़ सौ, पंद्रह सौ एम एल, पंद्रह सौ एम एल यानी डेढ़ लीटर सिर्फ पेशाब से प्रतिदिन पानी खर्च होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डायूरेटिक्स का प्रयोग होता है। दोस्तों इस क्वेश्चन का जवाब आप देंगे क्योंकि मैं इसके बारे में डोपिंग वाले वीडियोज में अच्छे से बताई हूँ कि डायूरेटिक्स क्या होता है। तो डायूरेटिक्स दोस्तों शरीर के भार को घटाने के लिए काम आता है। Option number B correct answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, गुर्दे की ग्रंथि उत्पन्न करती है, कौन करता है इसमें? तो इसका न टायलिन, एड्रिनल, पेप्सिन कोई भी गुर्दे की ग्रंथि नहीं उत्पन्न करती है। टायलिन जो है हमारे लार से निकलता है, जो कार्बोहाइड्रेट को स्टार्च में तोड़ता है। एंड दोस्तों जो एड्रिनल है यह ग्रंथि है जो कि किड-, दोनों किडनी पर उपस्थित होता है। एंड नेक्स्ट ये जो पेप्सिन है ये हमारे आमाशय से निकलने वाली एंजाइम है जो प्रोटीन को पेप्टोन में तोड़ती है। दोस्तों जो हमारा मनुष्य है, मनुष्य स्तनधारियों में मुख्य उत्सर्जी अंग जो होता है वो वृक्क यानी किडनी होता है। जो एक वृक्क का वजन जो होता है साठ से सत्तर ग्राम होता है। दोनों वृक्क मिलाकर एक सौ चालीस ग्राम इसका वजन होता है। इसके बाहरी भाग को कॉर्टेक्स एंड भीतरी भाग को मेडुला कहते हैं। और प्रत्येक वृक्क में दस लाख वृक्क नलिकाएं यानी नेफ्रॉन बना होता है। ये नेफ्रॉन जो है वृक्क की कार्यात्मक और रचनात्मक इकाई होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि नेफ्रॉन किसकी सूक्ष्मदर्शी संरचना है? तो इसका सही जवाब है वृक्क यानी किडनी की नेफ्रॉन जो है सूक्ष्मदर्शी संरचना है एवं कार्यात्मक इकाई भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रोग किसके रोगी को डायलिसिस पर रखा जाता है? हृदय, लिवर, वृक्क, दमा। किसके रोगी को रखा जाता है डायलिसिस पर? वृक्क के रोगी को। क्या होता है दोस्तों, जब हमारा दोनों किडनी यानी वृक्क कार्य करना बंद कर देता है तो कृत्रिम रूप से कृत्रिम जो कृत्रिम रूप से किडनी बनाया जाता है। तो कृत्रिम वृक्क रुधिर को साफ करने अर्थात इसमें से उत्सर्जित पदार्थ को अलग करने का काम करता है। तो इस जो छटनी का काम करता है, अलग करने का काम करता है, उसी को डायलिसिस बोला जाता है। जब व्यक्ति का दोनों किडनी काम करना बंद कर देता है तब कृत्रिम रूप से किडनी के रूप में प्रयोग करके रक्त को शुद्ध किया जाता है, रक्त को छाना जाता है, अलग किया जाता है उत्सर्जित पदार्थों को। यही डायलिसिस कहलाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्सर्जन तंत्र से तात्पर्य क्या है? तो दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है, दूषित पदार्थों को बाहर निकालना ही उत्सर्जन तंत्र से तात्पर्य है। जितने भी उपापचयी क्रियाओं के फलस्वरूप निर्मित हानिकारक एवं अवशिष्ट पदार्थ होता है, उन सभी को बाहर निकालने की क्रिया को ही उत्सर्जन कहते हैं। जिन अंगों द्वारा शरीर के विषाक्त पदार्थ का निष्कासन होता है उनको उत्सर्जी अंग बोला जाता है, जैसे किडनी, त्वचा, फेफड़ा, ये सब हमारे उत्सर्जी अंग हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि रक्त की अशुद्धियां किस अंग में जाकर छन जाती हैं? तो कहाँ पे जाके छनती है? तो वृक्क में यानी किडनी में। मनुष्य शरीर में खून का शुद्धिकरण यानी प्यूरिफिकेशन या फिल्टर कहाँ पे होता है? किडनी में होता है। इसी प्यूरिफिकेशन या शुद्धिकरण या छानने की क्रिया को डायलिसिस बोला जाता है। और किडनी के संपूर्ण रुधिर किडनी यानी वृक्क के माध्यम से ही शुद्ध होता है, छाना जाता है। अब वृक्क में मौजूद जो नलिकाएं नेफ्रॉन होती हैं वो रुधिर की छानने का काम करती हैं, यह रुधिर से अशुद्धियों को दूर कर देती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि किसी महिला की वह स्थिति जिसमें उसकी 18 वर्ष अथवा उससे अधिक की उम्र तक प्रथम रजोदर्शन यानी मेनार्के नहीं होता तो क्या कहलाती है? तो इसका सही आंसर होगा प्राथमिक अनार्तव यानी एमेनोरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि वे महिलाएं जो गर्भावस्था के समय शराब का उपभोग करती हैं, गर्भ में पल रहे भ्रूण को निम्नलिखित में से कौन सी सबसे बड़े खतरे में डालती हैं? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा गर्भपा-, गर्भपात यानी मिसकरेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक चिकित्सक जिसने गर्भावस्था के दौरान देखभाल प्रदान करने में विशेषज्ञता प्राप्त की है वह है, उसको क्या कहा जाता है? Option number C correct answer है ऑब्स्टेट्रिशियन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा औसतन 40 साल की उम्र में होने वाली अंतिम माहवारी चक्र को संदर्भित करता है? तो इसका सही आंसर है मेनोपॉज। नेक्स्ट है कि किसी स्त्री के सामान्य मासिक धर्म चक्र में अवरोध कहलाता है, तो उसे क्या कहते हैं जो सामान्य मासिक धर्म में अवरोध होता है? तो मासिक धर्म असामान्यता कहा जाता है इसको। यह 26 से 28 दिनों के अंतराल पर होता है और इसके अवरोध को मासिक धर्म और सामान्यता कहा जाता है। के वी एस टी जी टी दो हज़ार अठारह का पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो दोस्तों उत्सर्जन तंत्र से बस इतने ही क्वेश्चंस पूछे गए थे पिछले विगत वर्षों में। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आते होंगे और आपके लिए वेरी हेल्पफुल होते होंगे। एंड दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर कीजिए किया कीजिए, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, जिससे मैं आपके लिए वीडियो पर डे लाते रहूं। तो दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को फिर प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसको नोटिफिकेशन आपके पास मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।